आज हम लोग दो important device के बारे में बात करेंगे, ammeter के बारे में बात करेंगे, तो ammeter क्या होता है? ammeter is a device which is used to measure the amount of current, current flowing in a collector, in a circuit, दिख सकते हैं ammeter क्या होता है? ammeter is a device, ammeter एक device होती है, जो की use की जाती है, current को measure करने में किसी भी circuit में, तो इसका use हम लोग कैसे करते हैं, जो ammeter device होती है, उसको हम लोग जैसे यह हम लोगों का circuit है, तो ammeter हमेशा circuit के series में लगता है, क्योंकि ammeter current measure करता है, इस वचे से इसका use हम लोग किस में करते हैं, सीरीज में करते हैं, अब ammeter के बाद एक important device और आती है, वोल्ट मीटर Vold meter, वोल्ट मीटर, वोल्ट मीटर, इस हम् वोल्ट मीटर वोग प्रकु χ, वोहти का ड Τοम और ओक टोई यहні में वोल्ट मेडर, to measure the potential, measure the potential difference on two terminals of to terminal of a circuit. किसी भी circuit में, किसी भी circuit में दो पाइंटों के बीच में potential difference कितना है, उसको measure करने के लिए, जो device कि जाती है, उसको हम लोग क्या कहते है, volt meter कहते है. कि अब वोल्ड मीटर क्योंकि वोल्ड मीटर दो पाइंटों के बीच में difference कितना है voltage का यह measure करने के लिए यूज किया जाता है, इसलिए इसका यूज हम लोग किसमे करते हैं हमेशा? जैसे यह circuit हो गया, आप इस resistance के 0 पर हमको potential difference बता करना है, तो इसके parallel में हमेशा हम लोग क्या लगाएंगे? वोल्ड मीटर, वोल्ड मीटर हमेशा parallel में लगता है, और मीटर हमेशा series में लगता है. करते हैं, जढ रम हमेशा तो आपिछों स्रूंगे संसे के लगता है, यूँिको बढ़ता है, एक करते हैं. करते हैं, करते हैं. झाल झाल